दोस्तों, 15 अगस्त पे बोलना इतना आसान नहीं है, हर कोई वो ही बोल चुका होता है जो आप सोच के आये होते हो, तो आप अगर फिर वही कहेंगे जो पहले कहा जा चुका है, तो आपकी बात में वो वजन नहीं आ पाएगा, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, आपके म में पल रहे विजारों का समादान करना ही हमारा काम है, हम आपके लिए हर बाशन अलग तरीके से तैयार करते हैं, और आज का ये बाशन भी कुछ अलग है, तो चलिए आगे वड़ते हैं, आज के इस सुबवसर पर आप सभी को बदाई देते हुए, माभारती और सवतंतरत सैनानियों को नमन करता हूँ, आज के इस टेकनोलोजी यूग में हर कोई जानता है कि हम आज का दिन क्यों मना रहे हैं, लेकिन हमारे वीरों और उनके अदभुत बलिदानों को आज याद करने का दिन है, जो सिर्फ दिल के भावों से ही बया हो सकता है, कुछ फुल अर्प जलकती है, कल जब आप देखोगे, तो ये तिरंगा जो आज आसमान में लहरा रहा है, उसका तुम्हे कल अपमान होते दिखेगा, रस्ते पे आपको ये तिरंगा जगा-जगा मिलेगा, कोई देख के निकल जाएगा और कोई रस्ते से उठा कर ऐसी जगा रखेगा जहां इसका अपमान नहो, यहीं पर देखने को मिलती है देश वक्ती, और इसे ही कहते है देश वक्ती, जो किसी भी हालत में देश का या तिरंगे का अपमान नहीं होने दे, ये तो सिर्फ एक उदारन पेश किया है, मगर ऐसे सैकड़ो उदारन गिनाए जा सकते हैं, लेकिन आओ, आज एक कसम खाए कि हम देश के लिए हर रोज अपना कुछ समय निकालेंगे, और जिस तरह भी हो, चाहे वो समाज सेवा हो, सवच्चता बियान हो, या निया कोई देश इत का कारिया, उसमें हम सब भागिदार बनेंगे, चहरे पे जूट का मुखोडा डाल के देश वक्ति नहीं होती, आज हमें ये नकली चेरा उतार पैकना होगा, और सच्चे मन से मावारती का सच्चा सेवक बनकर इस देश को प्रगती पे ले जाना होगा, हमारा करतव ये बनता है, कि जिस तर्ती पे हम रहते हैं, उसे प्यार करे, उसकी रक्सा और उन्नती का वचन ल लेकिन आज हम उसे भुला रहे हैं, अगर फिर हम एक जुटता और भाईचारे से मिल कर चलें, तो देश को श्वरनिम बना सकते हैं, मेरे देश के उन बहादूर सैनानियों और सहिदों को सरदान दिली देते हुए, आज का बाशन स्वाप्त करूंगा, आशा करता हो कि मेर कई बातों को आप अपने विचारों में जगह देंगे, इसे उम्मीद के साथ, चैहिन, वंदे मातरम,